Hello dear students, I hope आप सब लोग ठीक ठाक हैं। बच्चों हम लोग आज पढ़ेंगे, आज के लेक्चर में हम लोग स्टडी करेंगे electrical power and power dissipation. ये वाला टॉपिक बच्चों हमारा चैप्टर नंबर थर्टीन का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इस टॉपिक में हमारे लिए कुछ एमसीक्यूज़ और शॉर्ट क्वेश्चंस हैं। इस टॉपिक को हम अच्छी तरह से आज इस लेक्चर में अंडरस्टैंड करेंगे। इस टॉपिक में जो हम इस टॉपिक को दो हिस्सों में डिवाइड कर सकते हैं, जिसमें एक हिस्सा Electrical Power है और दूसरा जो है ये Power Dissipation है। पहले हिस्से में हम लोग Electrical Power को अंडरस्टैंड करते हैं और दूसरे हिस्से में Power Dissipation को, और फिर देखते हैं कि क्या इन दोनों के दरमियान कोई रिलेशन है या कुछ ऐसी बात जिसमें कोई एक जो है वो दूसरे पे डिपेंड करता हो। तो आज के लेक्चर को हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं। तो जहाँ तक बात है बच्चों पावर की, तो पावर जो है ये हम लोग पार्ट वन से स्टडी करते आ रहे हैं, जिसमें हमारे पास एक जनरल डेफिनेशन है पावर की, work done per unit time या फिर energy supplied by a system per unit time. तो यहाँ पर भी जो पावर की बेसिक डेफिनेशन है वो यही इस्तेमाल होगी, लेकिन यहाँ पर जो बैकग्राउंड या कॉन्सेप्ट है वो इलेक्ट्रिकल फॉर्म में या इलेक्ट्रिक एनर्जी जो है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी की फॉर्म में इसको अंडरस्टैंड करेंगे। तो Electrical Power जो है इसका जो ताल्लुक जो है ये किसी सोर्स की पावर से होगा। सोर्स से मुराद किसी ऐसे इलेक्ट्रिक सोर्स से है जिससे करंट फ्लो हो या इलेक्ट्रिकल एनर्जी प्रोवाइड हो सके। आमतौर पे बच्चों किसी भी सर्किट में जो सोर्स ऑफ इलेक्ट्रिक एनर्जी होता है वो एक बैटरी होती है, एक सेल होता है या एसी जनरेटर होता है, थर्मोकपल्स हो सकते हैं, सोलर सेल्स हो सकते हैं, डिफरेंट सोर्सेज ऑफ करंट हो सकते हैं। तो ये जो Electrical Power की टर्म है ये हमेशा किसी ऐसे ही सोर्स के साथ रिलेटेड होगी और इसको हम उसी सोर्स के साथ कनेक्ट करके स्टडी करेंगे। ठीक है बच्चों, तो Electrical Power जो है, जो जहाँ तक बात है पावर की, तो हम ये कह सकते हैं कि जो जनरल डेफिनेशन है पावर की वो हम कह सकते हैं work done per unit time, work done per unit time by a system defines the power of that system. किसी सिस्टम की जो पावर है that is actually work done per unit time. और अगर इसको इक्वेशन की फॉर्म में हम लिखना चाहें तो पावर को हम लिख सकते हैं this is equals to work done by the system divided by time, in how much time that work has been done. और वर्क डन की फॉर्म से इसको हम जो इलेक्ट्रिक एनर्जी या एनर्जी सप्लाइड फॉर्म में भी कह सकते हैं, एनर्जी कंज्यूम्ड भी कह सकते हैं, एनर्जी सप्लाइड भी कह सकते हैं। तो energy supplied by a system per unit time that is known as power, या यहाँ पे हम इसको इलेक्ट्रिकल एनर्जी को की फॉर्म में electrical energy divided by time, इस फॉर्म में भी यहाँ पे हम पावर को डिफाइन कर सकते हैं, राइट।
तो पावर जो है, जो इस तरह आप देख सकते हैं कि जनरली इसको जब हम डिफ़ाइन करते हैं तो इसमें हम देखते हैं कि how much work is done, how much energy is supplied by a system per unit time. यहाँ पे जो Electrical Power जो है, इसको समझने के लिए हम लोग एक सर्किट ड्रॉ करते हैं और उस सर्किट में फिर हम स्टडी करते हैं कि Electrical Power के क्या मीनिंग्स हैं। फ़र्ज़ करें जो हमारे पास ये एक सोर्स है और ये सोर्स ऑफ करंट एक बैटरी हम ले लेते हैं और इस सोर्स के साथ एक रेजिस्टर हम कनेक्ट करते हैं एज आउटपुट और सिंपल सा एक सर्किट हमने यहाँ पे बनाना है और इसमें ये हमारे पास एक बैटरी है जिसकी ई एम एफ ई है, या अब ये ई एम एफ नहीं पड़ा तो हम कह सकते हैं कि इस बैटरी की वोल्टेज वी है, राइट। और ये एक रेजिस्टर जो है ये आर है जो हमने इसके साथ कनेक्ट किया है और जब इस बैटरी में से करंट फ्लो करेगा, एक कन्वेंशनल करंट लेट से, तो इस तरह से ये करंट जो है ये इसमें सर्किट में फ़्लो करेगा। अब ये जो जो बैटरी है जब इसको हम कनेक्ट करेंगे इस रेजिस्टर आर के साथ, तो एक्चुअली इस बैटरी में दो, जो इसका टोटल पोटेंशियल वी है, टेन वोल्ट या ट्वेंटी वोल्ट या फिफ्टीन वोल्ट या हंड्रेड वोल्ट जो इसकी बैटरी है, तो इसमें इस रेजिस्टर को अगर हम इसके साथ कनेक्ट करें तो इस रेजिस्टर के दोनों एंड्स हम बना लेते हैं, let's say this end is A and this end is B. तो ये जो बैटरी है, ये जो सोर्स है, ये इस रेजिस्टर के दोनों एंड्स पर एक पोटेंशियल डिफरेंस जो है ये क्रिएट करता है। और let's say कि ए जो है ये हमारे पास लो पोटेंशियल है, यानी कि ये वाला जो एंड है रेजिस्टर का ए एंड, ये इस बैटरी के लो पोटेंशियल नेगेटिव के साथ कनेक्टेड है और इस रेजिस्टर का जो बी एंड है वो इस बैटरी के पॉजिटिव एंड यानी कि हाई पोटेंशियल के साथ कनेक्टेड है। तो इस केस में ये जो रेजिस्टर है आर, उसके दोनों एंड्स पे पोटेंशियल है, एक एंड पे लो पोटेंशियल है और दूसरे एंड पे जो है ये हाई पोटेंशियल है। अब जो जो करंट है, जब हम कहते हैं कि इस सोर्स की वजह से इस सर्किट के अंदर करंट फ्लो करेगा, तो करंट का जो फ्लो है एक्चुअली वो हम जानते हैं कि that is the flow of charges. तो हम ये कहते हैं कि यहाँ पर जो एक्चुअली जो चार्जेस है वो फ्लो कर रहे हैं और चूँकि ये एक मेटेलिक कंडक्टर है तो इसमें जो इलेक्ट्रॉन्स होंगे और इलेक्ट्रॉन्स जो है वो इस सर्किट में फ़्लो करेंगे और इलेक्ट्रॉन्स की जो मूवमेंट है, जो एक्चुअल मूवमेंट है इलेक्ट्रॉन्स की, वो है from low to high potential. ये हमने जो मैंने शो किया है यहाँ पे, ये कन्वेंशनल फ़्लो हमने दिखाया है। कन्वेंशनल फ्लो जो है वो हम दिखाते हैं हमेशा पॉजिटिव टू नेगेटिव, लेकिन जो एक्चुअल फ्लो होता है, जो इलेक्ट्रॉनिक करंट है, उसमें जो इलेक्ट्रॉन्स फ्लो करते हैं उनकी जो मूवमेंट होती है that is actually from low to high potential, right.
अब जो अगर हम इसको एज्यूम करें यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स की मूवमेंट को, तो इस बैटरी ने इन इलेक्ट्रॉन्स को इस सर्किट में मूव कराना है इलेक्ट्रॉन्स को। तो इलेक्ट्रॉन्स जो है वो बेसिकली इस रेजिस्टर में जब मूव करते हैं तो वो इस रेजिस्टर में लो पोटेंशियल से मूव करते हैं हाई पोटेंशियल की तरफ। अगर इलेक्ट्रॉन्स की मूवमेंट जो है वो ए एंड से बी एंड की तरफ है तो हम कह सकते हैं कि जो इलेक्ट्रॉन्स की मूवमेंट है वो हो रही है from A end to B end, या हम ये कह सकते हैं कि from low potential to high potential. तो जब इलेक्ट्रॉन्स इस रेजिस्टर में इसके लो से हाई पोटेंशियल की तरफ मूव करते हैं तो एक्चुअली इस प्रोसेस में बैटरी को वर्क करना पड़ता है। उसको हम कहते हैं work done by the battery to move the charges from low potential to high potential, right. तो ये जो होगा that is work done, इसको हम इस तरह वर्ड्स में लिख लेते हैं, that is work done by the battery और सेल और the source, कुछ भी इसकी जगह कह सकते हैं। Work done by the battery to move the charges, to move the charges from low potential to high potential, right, is the energy supplied, is the energy supplied by the battery, right, to move the charges. तो बेसिकली ये भी नोट कर लें पहले, टू मूव द चार्जेस। तो ये जो बैटरी है, ये जो एनर्जी सप्लाई करेगी बैटरी, वो एनर्जी जो है वो किस सेंस में हम लेंगे, that energy is actually due to the work done by the battery to move the charges from low potential to high potential. कि यहाँ पर इस रेजिस्टर में जो चार्जेस मूव करेंगे इसके लो से हाई पोटेंशियल की तरफ, तो वो जो वर्क होगा बैटरी वो जो वर्क करेगी उस वर्क को करने में बैटरी की एनर्जी कंज्यूम होगी, उसको कहेंगे energy supplied by the battery to move the charges from its low end to its high end, right. So इसको अगर बच्चों मैथमेटिकली अगर हम लिखना चाहें इस एनर्जी को कि ये एनर्जी जो है वो कितनी बनेगी, तो मैथमेटिकली हम ये लिख सकते हैं कि दैट एनर्जी और वर्क डन, वर्क डन भी कह सकते हैं इसको और एनर्जी सप्लाइड भी कह सकते हैं बाय द बैटरी। तो एनर्जी सप्लाइड जो है that is equals to V times delta Q. फ़र्ज़ करते हैं कि इस बैटरी की जो वोल्टेज है वो वी है और जो चार्ज है, जिस चार्ज ने यहाँ पे मूव करना है उस चार्ज की जो क्वांटिटी जो है वो डेल्टा क्यू है। तो हम ये कहेंगे कि यहाँ पर जो वर्क डन होगा इस बैटरी का या इस सोर्स का चार्जेस को लो से हाई पोटेंशियल की तरफ मूव करने में, या जितनी एनर्जी सप्लाई करेगी ये बैटरी इन चार्जेस को मूव करने के लिए from low to high potential, that energy will be equal to V multiplies delta Q. यहाँ से हम इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। ये जो, uh, ये जो कैलकुलेशन है ये जो इस तरह भी हो सकती है कि हमने ये पढ़ा है कि जो पोटेंशियल डिफरेंस होता है, that potential difference is actually equals to work done per unit charge, right. ये हम पढ़ते हैं पोटेंशियल डिफरेंस में कि जो पोटेंशियल डिफरेंस होता है that is equals to work done over charge, पर work done per unit charge. तो यहाँ से अगर वर्क डन जो है इसको, चार्ज को हम लोग क्यू लिख लें या डेल्टा क्यू लिख लें, तो इस तरह इस डेल्टा क्यू को अगर इधर मल्टीप्लाई करें तो वर्क डन जो है that will be equals to delta Q into delta V या we times delta Q. और यहाँ पे अगर मैं पोटेंशियल डिफरेंस को सिर्फ वी से रिप्रेजेंट करता हूँ तो डेल्टा क्यू इधर आएगा, तो V multiplies delta Q becomes work done और energy supplied by the battery, right. पहली बात तो ये हो गई कि जब हम एक सर्किट बनाते हैं और उसमें एक बैटरी लगाते हैं और एक रेजिस्टर लगाते हैं तो उसमें जो बैटरी है या जो सोर्स है वो जो एनर्जी सप्लाई करता है चार्जेस को मूव करने के लिए किसी भी रेजिस्टर के अक्रॉस उसके लो से हाई पोटेंशियल की तरफ मूव करने में। अब जो इस आइडिया से जब हम एनर्जी की या वर्क डन की कैलकुलेशन कर लेते हैं तो अब हमारे लिए जो इसकी इस सोर्स की जो Electrical Power है उसको कैलकुलेट करना आसान हो जाता है। अब आप देखें ये जो पावर है या Electrical Power है तो हमारे इस टॉपिक में ये Electrical Power ही होगी। तो ये जो Electrical Power है that is equals to work done over time. तो अगर इसमें हम लोग वर्क डन की वैल्यू लगाएं तो हम यहाँ से इस Electrical Power का फॉर्मूला जो है वो लिख सकते हैं, राइट। तो हमारे पास जो Electrical Power बनेगी now that is Electrical Power equals work done upon time, और वर्क डन जो है ये हमारे पास है V times delta Q, या एनर्जी सप्लाइड भी कह सकते हैं over time. So let's say this time is delta T और सम टाइम कि जब चार्ज यहाँ से ए एंड से बी एंड की तरफ जाएंगे तो बैटरी एनर्जी सप्लाई करेगी, वर्क करेगी चार्जेस के ऊपर, और ए से बी जाते हुए उनको जो टाइम लगता है that is delta T. तो हम कह सकते हैं Electrical Power is equal to this one. तो इसको हम यूँ भी लिख सकते हैं कि ये जो Electrical Power है that is equals to V times delta Q over delta T. अब यहाँ से अगर हम देखें तो ये जो delta Q over delta T है, ये हमें पता है that is equals to I, तो हम कह सकते हैं we multiplies आई। तो Electrical Power जो है पी, उसका हमारे पास जो एक्सप्रेशन बना, जो फॉर्मूला बना, that is P equals V multiplies I.
तो इस एक्सप्रेशन से हम लोग किसी भी सर्किट में जो उसकी Electrical Power है वो इस तरह से कैलकुलेट कर सकते हैं। So that is actually equals to V multiplies I. ठीक है बच्चों, तो Electrical Power में सबसे पहले हमें देखना है कि ये जो सोर्स है जिसकी Electrical Power हम ले रहे हैं या जिसकी Electrical Power हमने कैलकुलेट करनी है, उस सोर्स की वी कितनी है, वोल्टेज कितनी है, या ईएमएफ भी ले सकते हैं। तो that is V multiplies I. I क्या है, जो ये सोर्स करंट सेंड करेगा इस पूरे सर्किट में, that will be I. तो वी और आई की कैलकुलेशन से हम लोग Electrical Power किसी भी सोर्स की कैलकुलेट कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो ये इस हमारे टॉपिक का पहला हिस्सा जिसमें Electrical Power जो है वो कैलकुलेट करनी है। So Electrical Power is equals to V multiplies I. ठीक है, ओके। अब जो नेक्स्ट अगर इस पे हम बात करें तो Electrical Power जो है ये किसी भी सोर्स की जो Electrical Power है ये डिफरेंट होगी अगर यहाँ पर सर्किट में जो Resistors हैं वो डिफरेंट हैं, राइट। तो मतलब ये तो एक सिंगल रजिस्टर की मैंने बात की कि यहाँ पे एक सिंगल रजिस्टर लगा हुआ है आर और इसके एक एंड पे पोटेंशियल लो है, एक एंड पे हाई है। अब ये जो रजिस्टर आर है ये तो एक सिंगल सिंपल रजिस्टर है जिसकी वैल्यू जो है वो आर है। अगर बच्चों इस रजिस्टर आर की जगह कोई डिफरेंट Resistors लगे हों और, और मतलब वो डिफरेंट Resistors जो है वो सीरीज़ में लगे हों या पैरेलल लगे हों, तो उस केस में ये जो Electrical Power होगी, energy supplied by the battery per unit time जो होगी वो डिफरेंट होगी, राइट। हम ये नहीं कह सकते कि किसी सोर्स की जो Electrical Power है वो फिक्स्ड है, मतलब ये कि इस तरह नहीं हम कह सकते कि ये जो पावर है that is V multiplies I that is fixed. Fixed नहीं हम कह सकते, ये फिक्स्ड नहीं होगी, ये डिपेंड करेगी Electrical Power जो है इस सोर्स की जो Electrical Power होगी ये चेंज होगी according to the value of R और ये जो सर्किट है वो किस तरह से बना हुआ है। यहाँ पर एक रजिस्टर है या यहाँ पे मतलब इसको दो इस सेंस में हम दो केस इस तरह बना लेते हैं कि यहाँ पर रजिस्टर की बजाय Resistors हैं ज़्यादा हैं और वो जो Resistors हैं वो सीरीज़ में लगे हैं या वो पैरेलल में लगे हैं, तो उस केस में ये जो Electrical Power है वो दोनों के लिए डिफरेंट होगी, ये आपने याद रखना है। तो दो Resistors हैं, मसलन अगर इसकी मैं आपको इस तरह से एग्जांपल दूं कि हमारे पास जो सिचुएशन इस तरह है कि हमारे पास एक बैटरी है और इस बैटरी की वोल्टेज ई है या इसकी ई एम एफ ई है या वोल्टेज वी है, और इसके साथ मैं दो Resistors यहाँ पर कनेक्ट करता हूँ और ये दोनों Resistors जो हैं इसकी वैल्यू आर वन है, इस रजिस्टर की वैल्यू are to है और ये बैटरी है इसकी कुछ वैल्यू। इस तरह से अगर इसी बैटरी के साथ दो Resistors, यही दो Resistors मैं कनेक्ट करूं और इन दोनों Resistors को मैं कनेक्ट करूं इस तरह से कि ये दोनों Resistors जो हैं ये पैरेलल हों, तो उस केस में ये सेम वही बैटरी है और इस बैटरी की वोल्टेज V है, Resistors भी सेम है, ये R1 है, ये R2 है, ठीक है। तो दो केस मैंने यहाँ पे ए, मतलब बना दिया आपको एक्सप्लेन करने के लिए। ये रजिस्टर R1 है, ये रजिस्टर R2 है, दोनों Resistors की जो वैल्यूज़ हैं वो डिफरेंट हैं या सेम है, व्हाटएवर, ये दोनों सीरीज़ में लगे हैं और R1 R2 ये दोनों Resistors ही हैं और ये दोनों Resistors जो है वो यहाँ पे पैरेलल जो है वो कनेक्ट हैं। तो जो इस केस में जो Electrical Power होगी, इस केस में, इस केस में जो Electrical Power होगी इस सर्किट में वो इक्वल नहीं होगी इस Electrical Power के। तो Electrical Power of this side one is not equal to Electrical Power of side two. तो यहाँ पर पैरेलल कॉम्बिनेशन में जो Electrical Power होगी, energy supplied by the battery होगी पर यूनिट टाइम, वो डिफरेंट होगी और सीरीज़ के केस में ये Electrical Power जो है वो डिफरेंट होगी। वही पॉइंट जिसमें मैंने ये कहा कि जो Electrical Power है किसी सोर्स की, that is not always fixed, that Electrical Power changes according to the circuit is, if the circuit is the resistors are in series और इन और आर इन पैरेलल। मतलब इस Resistors को आप लोग रिप्लेस कर दें इलेक्ट्रिक बल्ब्स के साथ, तो अगर दो बल्ब्स जो हैं वो इस तरह सीरीज़ में लगे हैं और वही दो बल्ब्स जो है वो इस तरह से पैरेलल लगे हुए हैं, तो दोनों केसेस में जो Electrical Power होगी इस सोर्स की वो डिफरेंट होगी, उसकी कैलकुलेशन जो है वो की जा सकती है, ठीक है। तो इसकी कैलकुलेशन जो है वो आप कर सकते हैं। आप ये एज्यूम करें कि हमारे पास ये वोल्टेज सोर्स है, इसकी वैल्यू जो है वो 10 वोल्ट है, ये हमारे पास एक रजिस्टर है, इसकी वैल्यू 10 ओम है, ये रजिस्टर की वैल्यू 10 ओम है, ये हमारे पास एक बैटरी, वही वाली बैटरी जो यहाँ लगाई है वही यहाँ लगाई है, तो ये 10 वोल्ट है, इसकी वैल्यू जो है वो 10 ओम है और ये वाले रजिस्टर की वैल्यू भी 10 ओम है। तो यहाँ पे जो अगर हम इस सर्किट की Electrical Power जो है वो कैलकुलेट करते हैं तो हमारे पास इसकी Electrical Power को कैलकुलेट करने के लिए हमने जो फार्मूला लिखा था P equals to V I, ये वाला फार्मूला अगर हम यूज़ करते हैं और इस फार्मूला को अगर हम यूज़ करके इसकी Electrical Power कैलकुलेट करने की कोशिश करते हैं, तो इससे पहले जो इस फार्मूला को, ये जो फार्मूला मैंने लिखा है P equals V multiply I, इस फार्मूला की दो डिफरेंट फॉर्म्स जो है वो भी बन सकती हैं ओम्स लॉ को यूज़ करते हुए। तो अगर ओम्स लॉ को यूज़ करते हुए V को मैं I R लिख लेता हूँ तो फिर ये जो Electrical Power है इसका एक्सप्रेशन जो है ये V की जगह I R और I से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारे पास बन जाएगा आई स्क्वायर आर. और इसी तरह अगर ओम्स लॉ से हम लोग I की जो वैल्यू है ये V ओवर आर ले लें और फिर यहाँ पर हम V multiply V over R कर दें तो हमारे पास जो Electrical Power का जो एक्सप्रेशन है वो बन जाता है V स्क्वायर ओवर आर. तो दो फार्मूलाज हमारे पास और बनते हैं, एक आई स्क्वायर आर और एक वी स्क्वायर आर.
तो बेसिकली तीन फार्मूलाज हो गए, power is equal to V multiply I, I square and R and V square over R. तो इस तरह इनको अगर हम यूज़ करें और पावर कैलकुलेट करें यहाँ पर और यहाँ पर, तो हम ये देखते हैं कि दोनों केसेस में जो Electrical Power है वो डिफरेंट आती है, ठीक है। <clears throat> तो यहाँ पर अगर हम इसको कैलकुलेट करें Electrical Power को, तो पहले हमें करंट फाइंड करना पड़ेगा। तो करंट जो है that is equals to V over R. तो यहाँ पे वी जो है वो हमारे पास 10 है और आर जो है ये दोनों की इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आ जाएगी, 10 प्लस 10 20, तो 10 ओवर 20 जो है यहाँ पे आई हमारे पास आ जाएगा 0.5 एम्पियर, राइट। तो आई अगर 0.5 एम्पियर हमारे पास आता है और यहाँ पर हम लोग पावर कैलकुलेट करते हैं कि आर वन जो है इसके अक्रॉस कितनी पावर बनती है इस सोर्स की, तो इस पे हम लोग फार्मूला लगा सकते हैं आई स्क्वायर आर वाला। तो आई स्क्वायर आर वाला अगर फार्मूला हम लगाते हैं, चलें इसको इरेज कर लेते हैं। तो यहाँ पे आई जो है ये मैं लिख लूँ that is equals to 0.5 ampere. तो अगर हम लोग ये फार्मूला यूज़ करें P equals I square R, तो यहाँ पे जो I जो है उसकी वैल्यू है हमारे पास 0.5 स्क्वायर मल्टीप्लाई 10। तो ये R की जो वैल्यू है that is 0.5 और उसका स्क्वायर मल्टीप्लाई 10, अगर इसको सॉल्व करें तो that is 2.5 watt, right. तो 2.5 वाट यहाँ पे जो पावर है वो बनेगी। और इस तरह अगर P2 calculate करें उसको भी आई स्क्वायर आर से, तो वहाँ पर भी 0.5, यहाँ पे जो करंट है आई इस सर्किट में यहाँ पे आई वो 0.5 है, तो इसको मल्टीप्लाई करें अगर हम 10 से तो फिर हमारे पास 2.5 वाट जो है ये पावर बनेगी। तो टोटल पावर जो है हमारे पास that is P one plus P two that is 2.5 plus 2.5 equals 5 watt. तो अगर इस तरह से भी जो हम दो Resistors को कनेक्ट करते हैं आर वन और are to को, 10 ओम 10 ओम उनकी वैल्यू है, तो हमारे पास जो Electrical Power है that is 5 watt. मतलब इन दोनों Resistors आर वन और are to के अक्रॉस जो पावर यूज़ हो रही है that is 5 वाट, और इस पावर को हम कहते हैं Power Dissipation, right. ये भी डेफिनेशन हेडिंग में लिखा है Power Dissipation. तो इस केस में हमारे पास जो Power Dissipation है that is equals to 5 watt. और अगर Power Dissipation जो है 5 वाट है तो it means के Power Dissipation is always equal to Electrical Power. ये भी अब यहाँ से याद रखेंगे कि according to law of conservation of energy जितनी एनर्जी जो है ये बैटरी सप्लाई करेगी पर यूनिट टाइम, उतनी ही एनर्जी यहाँ पे कंज्यूम होगी। तो Power Dissipation एक्चुअली वो पावर है जो कंज्यूम होगी across resistors, external components other than source. तो आर वन और are to के अक्रॉस जो पावर बनेगी that is 5 वाट। तो इसका मतलब है कि इस केस में जो Electrical Power होगी जो इस बैटरी से प्रोवाइड की जाएगी that is also equals to 5 watt, right. तो Electrical Power equals power dissipation इस केस में, और Power Dissipation जो है that is equals to 5 watt, right. ये हमने यहाँ पे एक छोटी सी कैलकुलेशन की इसको समझने के लिए, राइट। तो ये दोनों Resistors R1 और R2 जो है ये सीरीज़ में लगे हैं, तो दोनों के अक्रॉस मैंने पावर कैलकुलेट की 2.5 2.5, तो उसको जो सम किया तो हमारे पास जो आंसर आया that was 5 what, right. अब इसको आ, हम याद रखते हैं कि ये 5 वाट है और इस पैरेलल कॉम्बिनेशन में जो R1 और R2 को अगर लगा दिया जाए तो उस केस में अगर हम इसकी पावर कैलकुलेट करते हैं तो हमारे पास क्या आंसर आता है। तो यहाँ लिख लेते हैं कि जो पहले हमने पावर कैलकुलेट की है that was, that is equals to 5 watt. अब जो ये जो पैरेलल कॉम्बिनेशन है इसमें पहले हम आई देखेंगे कि आई क्या है इस सर्किट में। V की वैल्यू 10 वोल्ट है बैटरी की। आई जो है ये कैलकुलेट होगा V over R से, तो V over R E हम देखेंगे इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस। V की वैल्यू यहाँ पे 10 है और जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस होगी R1 और R2 की, क्योंकि पैरेलल कॉम्बिनेशन है, तो 10 मल्टीप्लाइज 10 ओवर 10 प्लस 10, यहाँ से हम कैलकुलेट कर सकते हैं इस एक्सप्रेशन को। पैरेलल कॉम्बिनेशन में जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस होती है उसमें जो इस तरह कैलकुलेट करें कि ऊपर सब दोनों को मल्टीप्लाई करें, नीचे दोनों को ऐड करें, तो इस तरह कैलकुलेट कर सकते हैं। अब इसको अगर सॉल्व करें तो ये हमारे पास आ जाएगा 100 ओवर 20 और फिर ये 10 ओवर 5 और फिर 10 ओवर 5 मीन्स के करंट जो है यहाँ पे ये होगा 2 एम्पियर्स, राइट। तो इस सर्किट में पैरेलल कॉम्बिनेशन में यहाँ पर जो आई है, जो करंट है, that is equals to 2 ampere. अब अगर हम कैलकुलेट करें कि इस R1 और R2 के अक्रॉस जो पावर होगी वो कितनी है, तो उसको हम इस तरह भी कैलकुलेट कर सकते हैं, P1 is equal to V square over R one. अब इसमें जो अगर हम देखें R1 जो है पैरेलल कॉम्बिनेशन है तो R1 के क्रॉस भी 10 वोल्ट होगा, R2 के क्रॉस भी 10 वोल्ट होगा, तो यहाँ पर ये आएगा 10 square over R one. R one की वैल्यू 10 है, तो हमारे पास 10 square this is 100 over 10 that is equals to 10 watt, right. तो इसका मतलब है कि ये जो R1 है इसके क्रॉस जो पावर होगी that will be equals to 10 watt. और इस तरह अगर R2 के क्रॉस हम कैलकुलेट करते हैं P2 that is also V square over R2, तो V square जो है यहाँ पे भी 10 स्क्वायर और R2 भी 10 है, तो इसको सॉल्व करके हमारे पास जो है वो बनेगी टोटल 10 वाट। और दोनों को जब ऐड करेंगे P is equal to P one plus P two that is equals to 10 watt plus 10 watt, so that makes it 20 watt. तो इस केस में पैरेलल कॉम्बिनेशन में R1 और R2 को अगर हम पैरेलल कंबाइन करते हैं, इस तरह पैरेलल जोड़ते हैं, तो उस केस में दोनों की जो कंबाइंड पावर है that is equals to 20 watt, right.
तो ये Power Dissipation इस केस में कि ये दोनों पैरेलल कनेक्टेड हैं आर वन और are to, उस केस में जो Power Dissipation बनती है that is 20 watt. Power Dissipation 20 watt means कि इस केस में ये जो हमारे पास सोर्स है उसकी जो Electrical Power है that is equals to Power Dissipation जो यहाँ पे कंज्यूम होगी that is 20 watt, right. तो इस केस में अब यहाँ पे हम कंपैरिजन कर सकते हैं। इस केस में कि जब हमने आर वन और are to को सीरीज़ में कंबाइन किया था तो जो टोटल Power Dissipation बनी थी that was 5 watt, यानी Electrical Power भी 5 वाट थी। और इस केस में Electrical Power जो है, अ, इस केस में Electrical Power 20 वाट है और इस केस में Electrical Power जो है that is 5 watt. इसका मतलब है कि एक ही सोर्स है और सेम Resistors हैं दो, आर वन और are to, और दोनों को हमने कनेक्ट किया है ए सीरीज़ में और फिर हमने उनको कनेक्ट किया है पैरेलल, और फिर हमने उनकी पावर्स कैलकुलेट की हैं। तो हमने देखा कि दोनों केसेस में जो Power Dissipation है, जो आर वन और are to के अक्रॉस जो पावर बनती है वो डिफरेंट है, और वो जितनी Power Dissipation होती है उतनी ही Electrical Power होती है उस वक्त जो वो बैटरी सप्लाई कर रही होती है। अगर आर वन और are to की कंबाइंड पावर 5 वाट है तो it means कि इस केस में जो इलेक्ट्रिकल जो सोर्स है उसकी जो Electrical Power है वो भी 5 वाट होगी, यानी 5 जूल पर सेकेंड ये एनर्जी दे रहा है ये सोर्स। और पैरेलल के केस में अगर इसकी कंबाइंड Power Dissipation जो है आर वन और are to की 20 वाट है तो इसका मतलब है कि इस केस में जो सोर्स है वो 20 वाट यानी 20 जूल पर सेकेंड एनर्जी इनको दोनों को सप्लाई कर रहा है। तो इसका मतलब है बच्चों जो Electrical Power है, जो सोर्स की Electrical Power है वो फिक्स्ड नहीं होगी, वो डिफरेंट होगी और वो डिपेंड करता है कि जो सर्किट है उसमें जो Resistors है वो किस तरह से कनेक्टेड हैं, राइट। तो Electrical Power के हमारे पास, अ, हमने मतलब इस तरह से इसको समराइज़ करना है कि आपने जो, अ, डेफिनेशन समझनी है कि Electrical Power क्या है, तो वो सिंपल है कि work done per unit time by a source is known as Electrical Power, और उसको कैलकुलेट करने के लिए work done per unit time, energy supplied over time, और उसका जो फार्मूला मैंने लिखा था वो याद रखना। तो वो फार्मूला हमारे पास बना था P equals V multiplies I। तो V multiply I जो है इससे हम Electrical Power calculate कर सकते हैं अगर हमें V का और I का पता है। और इसके साथ हम दो फार्मूलाज और यूज़ कर सकते हैं, जिसमें मैंने बताया कि V को अगर I R कर लें तो आई स्क्वायर आर बन सकता है, और I को अगर V over R कर लें तो V square over R बन सकता है। तो इन तीनों फार्मूलाज को कहीं भी हम यूज़ कर सकते हैं, कहीं भी अप्लाई कर सकते हैं और इनको कहीं भी लगाकर हम लोग Electrical Power find कर सकते हैं। मसलन ये जो आर वन रजिस्टर है, अगर हमें पता है कि आर वन रजिस्टर में कितना करंट फ्लो कर रहा है तो हम आई स्क्वायर आर से इस आर वन की पावर कैलकुलेट कर सकते हैं। अ, दूसरे केस में अगर हमें पता है कि आर वन के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस या वोल्टेज कितना है और उसका स्क्वायर लेके उसको आर वन से डिवाइड कर दें तो फिर भी हम इसकी Electrical Power calculate कर सकते हैं, और that must be same.
तो are to के अक्रॉस भी आई स्क्वायर are to भी कर सकते हैं, V square over R two भी कर सकते हैं, डिपेंड करता है कि कौन सी वैल्यूज़ हमें पता है। इस तरह आर वन और are to में अगर हमें we one पता है कि इस रजिस्टर के अक्रॉस वोल्टेज कितना है, are to के अक्रॉस वोल्टेज कितना है, तो दोनों की सेपरेट हम लोग पावर जो है वी स्क्वायर ओवर are के फार्मूला से कैलकुलेट कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो Electrical Power जो है ये हमेशा होगी, इसका ताल्लुक होगा सोर्स से, यानी जो सोर्स या बैटरी वगैरह हमने लगाई है उससे होगा कि वो Electrical Power कितनी एनर्जी पर यूनिट टाइम दे रही है, और उसके साथ जो Power Dissipation है वो होगा कि उस वो जो Electrical Power है वो उस सर्किट में Resistors के अक्रॉस कितना कंज्यूम हो रही है। तो Resistors के अक्रॉस जितनी पावर कंज्यूम होगी, जितनी पावर कंज्यूम होगी that will be the Power Dissipation, और law of conservation of energy के अकॉर्डिंग Power Dissipation जो है वो Electrical Power के इक्वल होती है। Electrical Power जो है वो फिक्स्ड नहीं होगी और वो डिफरेंट होगी, डिपेंड करता है कि Resistors जो हैं वो सीरीज़ में लगे हैं या पैरेलल लगे हैं उसके अकॉर्डिंग। एग्जांपल मैंने कुछ कैलकुलेशंस लेके आपको बताया, आप ये कैलकुलेशन सिर्फ एक्सप्लेनेशन के लिए थी कि आप ये समझ सकें, इस बात पे कन्विंस हो सकें कि जो Electrical Power है वो फिक्स नहीं होगी बल्कि उसकी वैल्यू जो है वो डिफरेंट होगी अगर रजिस्टर सीरीज़ में या पैरेलल में लगे होंगे। ऑलराइट बच्चों, तो I hope कि आप लोग इस टॉपिक को, इस Electrical Power and Power Dissipation को अच्छा सा अंडरस्टैंड करेंगे और इसमें कोई क्वेश्चन होगा तो आप लोग ज़रूर पूछेंगे। ऑलराइट, मैं वेट करूँगा, आप लोग कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन लिख सकते हैं या डायरेक्ट मुझे सेंड कर सकते हैं, और जिससे मुझे अंदाज़ा होगा कि आपको इसमें कोई फर्दर एक्सप्लेनेशन की ज़रूरत है या नहीं। ठीक है बच्चों, तो इसको अच्छा अच्छा सा प्रिपेयर करें। Thank you very much, take care, all the best, अल्लाह हाफिज़।